They start to notice that I'm in motion. There is no potion.
तो भाइयों फाइनली BGMI के अंदर ये वाला जो एक्स सूट है ना, ये हमें बहुत ही जल्दी देखने को मिलेगा। कौन सी डेट को देखने को मिलेगा वीडियो में आगे चलकर मैंने आपको बताया है।
और
आपको ये पता है कि एक्स सूट जो होता है वो लकी स्पिन में ही आता है, तो इस बार भी लकी स्पिन के अंदर ही हमें ये वाला एक्स सूट देखने को मिलने वाला है। वीडियो को आप कंटिन्यू देखते रहिए, इस एक्स सूट के सारे लेवल अप मैं आपको दिखाने वाला हूँ इस वीडियो में, तो आप वीडियो को देखते रहिएगा। और एक्स सूट आपको पसंद आ रहा हो ना तो वीडियो को एक लाइक अभी कर दीजिए। भूल जाते हैं यार आप लोग लाइक नहीं करते हैं, लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी गाइस ये जो एक्स सूट है ना भाई, क्या ही खतरनाक लेवल का लग रहा है, my God. साथ ही साथ गाइस ये जो एक्स सूट है ना, जिस लकी स्पिन में आएगा उस लकी स्पिन के अंदर हमें और भी कुछ रिवॉर्ड देखने को मिलेंगे, जिसमें हमें ये वाला आउटफिट देखने को मिलेगा, ये पेन की स्किन देखने को मिलेगी, ये फ्रेम देखने को मिलेगा। मतलब काफी ज्यादा नेक्स्ट लेवल का ये लकी स्पिन होने वाला है, जिसके अंदर हमें ये वाली एक्स सूट और ये सारे रिवॉर्ड देखने को मिल जाएंगे। बाकी ये जो व्हाइट वाला ड्रेस है ना भाई, ये भी मेरे को काफी ज्यादा पसंद आ रहा है और ये कार 98 की स्किन भी हमें देखने को मिलेगी।
मतलब
पूछो मत, जवाब नहीं है इस लकी स्पिन का और साथ ही साथ इस एक्स सूट का। चलिए मैं आपको एक्स सूट का लेवल अप दिखा देता हूँ कि भाई लेवल किस लेवल पर कैसी एक्स सूट दिखती है। तो भाई लेवल पर गाइस ये कुछ नॉर्मल सी ऐसी दिखती है और लेवल टू पर इसके साथ में एक बंदा आ जाता है और लॉबी में कुछ कौवे वगैरह उड़ते हुए दिखाई देते हैं बैकग्राउंड में, जो कि गाइज काफी ज्यादा ऑसम लगता है।
वन
गाइज लेवल टू पर भी ये एक्स सूट काफी ज्यादा बवाल ही दिखता है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। भाई साहब क्या ही एनिमेशन इन लोगों ने ऐड किया है लॉबी के अंदर। खैर अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट लेवल पर, लेवल तीन पर। लेवल तीन पर कुछ एक्स सूट कुछ चमकता धमकता बढ़ जाता है मतलब। और गाइज इसका जो इफेक्ट है ना, ब्रॉडकास्ट इफेक्ट खतरनाक लेवल का गाइज, एक नंबर। और गाइज इसके बाद जो इसका अगला वाला अपग्रेड है ना भाई साहब, मतलब दिल दहला देने वाला है भाई।
है।
मतलब देख सकते हैं आप लोग क्या, मतलब देख लो यार, मेरे को तो बोला ही नहीं जा रहा है, मतलब खतरनाक एक नंबर का गाइज।
ही
बट गाइज इसका रेड रेड जो आ रहा है ना, फूल फ्लावर्स वगैरह आ रहे हैं भाई, एक नंबर का इसको बना देता है। और गाइज उसके बाद इसमें ये, ओ भाई साहब, ओ भाई साहब, भाई एक गीदड़ आकर इसे लॉबी के अंदर छोड़ के जाता है और ये डब्बे में से निकलता है एक्स सूट पहनकर बंदा, भाई साहब मतलब काफी ज्यादा यूनिक लग रहा है। खैर गाइज इसके बाद वाले लेवल में हम लोग देखते हैं, इसके बाद वाले लेवल में यानी कि फाइनल फोर, ओ भाई फाइनल फोर में गाइज काफी ज्यादा खतरनाक से ये एक्स सूट लग रहा है।
साहब।
और गाइज उसके बाद एनर्जी रिलीज, मतलब सबसे लास्ट वाला, अगर इसको आप हिलाएंगे ना लॉबी के अंदर तो गुलाब इधर उधर झड़ेंगे। खैर ये एक्स सूट आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। और ये एक्स सूट हमें पांच जून के आसपास में या फिर उससे पहले पहले गेम के अंदर देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ गाइज मैं आपको एक लॉबी दिखा रहा हूं भाई साहब, ये दिवाली लॉबी आपको देखकर बताइए कैसा लग रहा है। ये हमें आने वाले समय में BGMI के अंदर देखने को मिल सकती है, मिल सकती नहीं है, मिल जाएगी। तो ये BGMI की लॉबी आपको कैसी लग रही है आप कमेंट करके बता सकते हैं। फिलहाल मैं इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट।